तो दोस्तों जैसे कि आप लोगों को ऑलरेडी पता ही है कि भाई वीवो की जो T1 series थी वो इंडिया के अंदर यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर रही थी और काफ़ी सक्सेसफुल रही थी यहाँ पे। ऐसे में दोस्तों अब इसकी सक्सेसर आने वाली है, मतलब कि वीवो की T2 series, जिसका जो लैंडिंग और टीजर पेज है वो भी फ्लिपकार्ट के ऊपर आ चुका है, जिस तरीके से यहाँ पे आप देख सकते हैं। अभी लॉन्चिंग डेट नहीं आई है, लेकिन 10 तारीख के करीब 10 अप्रैल के आसपास यहाँ पे लॉन्च होगी इंडिया के अंदर। आप दोस्तों वीवो की T2 series के अंदर आपको अभी के लिए दो स्मार्टफोन्स देखने को मिलेंगे, एक होने वाला है Vivo T2 और एक होगा Vivo T2X। अब यहाँ पे जो दोनों ही स्मार्टफोन्स हैं इनकी जो की Specifications है वो हमें गूगल प्ले कंसोल से ऑलरेडी यहाँ पे पता चल चुकी है। तो चलिए यहाँ पे एक नजर डालते हैं Vivo T2 और T2X की Specifications की तरफ और इसके बिल्ड और डिजाइन की तरफ। तो सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं Vivo T2 के बारे में। तो जिस तरीके से आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का मॉडर्न डिजाइन आपको लुक देखने को मिलेगा, जहाँ पे बैक साइड में आपको दो अलग अलग कैमरा मॉड्यूल्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, सेम जिस तरीके से आजकल यहाँ पे ट्रेंड चल रहा है। अब इसका टीजर भी यहाँ पे आ चुका है बाहर, तो उसके अंदर भी हमें डिजाइन यहाँ पे खुल के पता चल चुका है। तो कुछ इस तरह का डिजाइन आपको यहाँ पे Vivo T2 का देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे Specifications की बात कर ली जाए तो यहाँ पे आपको एक फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाला एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे आपको 120 हर्ट्ज का हाई रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल जाएगा। अब इसकी जो डिस्प्ले है आपको लगभग बिल्कुल सिमिलर देखने को मिलेगी, जो कि आपको iQOO Z7 के अंदर देखने को मिलती है। यहाँ पे इन्होंने टीज भी कर दिया है, यहाँ पे भी आपको वाटर ड्रॉप नॉच ही देखने को मिलेगा और 1300 निट्स का पीक ब्राइटनेस भी देखने को मिल जाएगा। आप दोस्तों यहाँ पे चलते हैं परफॉर्मेंस के ऊपर। तो यहाँ पे गूगल प्ले कंसोल से ऑलरेडी हमें पता चल चुका है कि यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 695 वाला चिपसेट, जो कि मैं बोलूँगा हाँ एक ठीक ठाक चिपसेट हो जाता है, 5G capabilities के साथ में यहाँ पे आता है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको दो स्टोरेज वेरिएंट्स देखने को मिलेंगे, जहाँ पे एक में आपको छह जीबी की रैम देखने को मिलेगी, एक में आठ जीबी की रैम और एक सौ अट्ठाईस जीबी का जो स्टोरेज है वो आपको यहाँ पे दोनों में ही देखने को मिल जाएगा। रेयर साइड में डुअल कैमरा सेटअप के साथ में आएगा, जहाँ पे जो मेन सेंसर होगा वो 64 मेगापिक्सल का देखने को मिलेगा। एक और डेप्थ के लिए यहाँ पे आपको सेंसर देखने को मिल जाएगा और मोस्ट प्रोबेबली जो फ्रंट सेंसर होने वाला है वो यहाँ पे आपको सोलह मेगापिक्सल का देखने को मिलेगा। और हाँ, यहाँ पे आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिल जाएगा। अब इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो स्मार्टफोन है out of the box Funtouch OS 13 के साथ में आएगा, मतलब कि एंड्रॉइड 13 आपको इसके ऊपर देखने को मिलेगा। अभी बैटरी स्पेसिफिकेशन के बारे में हमें एग्जैक्ट नहीं पता है, लेकिन आप मान के चलिए जैसे कि आपको iQOO Z7 में बैटरी और फास्ट चार्जिंग देखने को मिली है साढ़े चार हज़ार एम एच की और फोर्टी फोर what की फास्ट चार्जिंग, कुछ वैसी सी आपको देखने को मिलेगी। और काफ़ी सारे रूमर से पता लगा है कि जो Vivo T2 होने वाला है ये iQOO Z7 का एक रीब्रांड होने वाला है, बस थोड़े मोड़े परफॉर्मेंस वगैरह चेंजेस के अंदर करके। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बात कर लेते हैं इसके छोटे भाई Vivo T2X के बारे में। अब इसकी हमें सभी की Specifications अभी नहीं पता है, लेकिन हमें ये जरूर पता है कि यहाँ पे आपको फुल एच डी प्लस वाला डिस्प्ले देखने को मिलेगा, जो कि मोस्ट प्रोबेबली एक I P S L C D panel यहाँ पर होने वाला है। हाई रिफ्रेश रेट यहाँ पे आपको जरूर से देखने को मिल जाएगा। अब इसके अलावा यहाँ पे जो आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलने वाली है वो होने वाला है या मीडियाटेक का डायमेंसिटी 700 वाला चिपसेट। लेकिन यहाँ पे अलग-अलग तीन स्टोरेज वेरिएंट्स के अंदर आएगा। एक में आपको चार जीबी का रैम देखने को मिलेगा, उसके बाद छह जीबी का और आठ जीबी का, और जो स्टोरेज है अप टू एक सौ अट्ठाईस जीबी तक का यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो Vivo T2 और T2X की जितनी भी Specifications अभी तक हमारे सामने निकल कर आई हैं गूगल प्ले कंसोल लिस्टिंग से, वो मैंने अभी के लिए आपको वीडियो में बता दी है। बाकी हाँ, 10 तारीख के करीब 10 अप्रैल के आसपास ये स्मार्टफोन आपको लॉन्च देखने को मिलेगा। फ्लिपकार्ट के ऊपर ये सेल के अंदर यहाँ पे जाने वाला है।
तो ये चीज़ है। बाकी दोस्तों आपको क्या लगता है कि जो वीवो टी वन की जो लेगेसी है, उसकी जो सक्सेस है, वो ये जो सीरीज़ है टी टू यहाँ पे कैरी कर पाएगी या नहीं? अपने विचार कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। और दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही, मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर देना, हमारा मोटिवेशन बढ़ता है, हमें सपोर्ट होता है। और भाई चैनल पर नए हो, पहली बार आए तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर से दबा देना। और मैं मिलता हूँ हमेशा की तरह आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब के लिए बाय एंड टेक केयर।